तो ब्राह्मणों ने एक बार फिर दांव खेल दिया है। अब देखना यह है कि जीत किसकी होती है, जीतता कौन है, जो उनका तोड़ने का SC ST को तोड़ने का प्रयास जो है वो जीतता है या फिर SC ST की एकता जीतती है। अब ये देखना है। भाई देखिए, ऐसा था कि पिछले चुनाव में समाज की ओर से ही भीतराघात होने के बाद मैंने ये तय कर लिया था कि अब किसी चैनल पर नहीं आऊंगा, लेकिन अब ये जो हमला हुआ है ये विदेशियों से की ओर से हुआ है, यानी कि विदेशी ब्राह्मणों की ओर से अगर हमला होगा तो फिर तो हमें पूरे दल बल के साथ में सामने आना ही पड़ेगा, क्योंकि मामला भीमा कोरेगांव की तरह ही एक बार फिर से हम सबके सामने है। अब चूंकि मामला समाज के बच्चों के भविष्य का है तो फिर आपकी पिछले चुनाव में की गई बेईमानी की सजा जो है वो आपके बच्चे क्यों भुगते, इसलिए हमें एक बार फिर से सबके सामने आना पड़ा। मैंने पिछले 5 दिन से लगातार इंतजार किया कि कोई 131 जो जिन सांसदों को आपने बड़ी लगन बड़ी जतन के साथ में जिताकर संसद में भेजा है, उनमें से कोई एक हाथ तो कुछ बोले, लेकिन किसी ने कुछ नहीं बोला, लेकिन किसी ने कुछ नहीं बोला, बल्कि आरएसएस के इस आदेश को जो कि कोर्ट के माध्यम से आया है उसे लागू करने के लिए खुद आगे आ गए। तेलंगाना की बात बिल्कुल, हरियाणा तो कर ही रहा है। अब ये बात ये है कि जिसे चुनाव में आप बीजेपी का कट्टर दुश्मन मानकर उसे वोट दे रहे थे, उसमें से तो वो सब कुछ तो वो सब तो लगे हुए हैं कि इस आदेश को लागू करें, और जिसे आप बीजेपी की बी टीम कह रहे थे, बीएसपी, वो इस आदेश का विरोध कर रही है, और ना सिर्फ विरोध कर रही है बल्कि जबरदस्त तरीके से इस फैसले के खिलाफ खड़ी है। भाई अब तो आंखें खुल गई होगी ना कि अब भी अपने उस गांधी के हरिजन पने से बाहर निकलने का मन नहीं कर रहा है। 1 तारीख को जब ये जजमेंट सुनाया गया, कहा गया कि 7 जजों में एक जो था वो दलित जज था, और 7 जजों में से एक ने इस फैसले की खिलाफत की थी। तब लगा कि निश्चित ही ये जो दलित जज है इसी ने इसकी खिलाफत की होगी, यानी कि वही इस फैसले के विरुद्ध रहा होगा। लेकिन ऐसा नहीं था। उस बेचारे को तो अपने उस आरएसएस यानी कि अम्मा की जो विरासत थी उसको आगे बढ़ाना था, दलाली की विरासत को आगे बढ़ाना था। और फिर बेचारे को कुर्सी भी तो इसी की बदौलत मिली थी ना, दलाली की बदौलत, तो फिर अपने पारिवारिक परंपरा से वो कैसे अलग हो पाते। तो उन्होंने जो है इसकी खिलाफत करने की हिम्मत ही नहीं कर पाए।
और फैसले के पक्ष में वोट दे दिया। बल्कि उसकी एक तरह से वो ये भी कहने लगे कि जो है आरक्षण में इस तरह से कैटेगराइजेशन होना चाहिए। अब आपको बताएं कि पिछले चुनाव में ये जो 400 पार का नारा लगा था ना, पता है उसके पीछे की साजिश क्या थी? 400 पार का नारा ही इसलिए लगा था ताकि वो न मिल पाए, वो हासिल न हो पाए, तो जो विपक्ष है वो खुश हो जाए। विपक्ष को भी पता था कि ये 400 पार का जो है वो नहीं कर पाएंगे, और दोनों ने मिलकर ये साजिश रची कि एक ने 400 पार का नारा लगा दिया, दूसरे ने उसी को उठा लिया और ये कह दिया कि भाई तुम तो 400 पार नहीं कर पाए। तो विपक्ष भी खुश और पक्ष तो सत्ता में आ ही गया। लेकिन इसमें जो दलित वोटर है वो नाच रहा था, पता नहीं उसको किस बात की खुशी थी। और जिस टाइप से बेगानी शादी में ये जो दलित दीवाना जो अपना नाच रहा था ना, वो नाचने में रह गया और पीछे से दोनों ने मिलके जबरदस्त तरीके से दोनों का काट दिया। बहरहाल अब तो कट चुका है ना, तो अब तो कम से कम जिनको आपने जिता कर वहाँ भेजा है उन सांसदों को, विधायकों को मजबूर करो कि वो इस आरक्षण को नौवीं सूची में डाले, ताकि बार-बार इस तरह से इस पर आघात जो होते हैं ये झंझट ही खत्म हो। और भैया जिस तरह से आप लोगों ने पिछले चुनाव में कांग्रेस को जिताने के लिए छोटी-छोटी मीटिंग्स कर कर के अपने लोगों को जिस तरह से आपने संविधान बचाने के नाम पर मोटिवेट किया था ना कांग्रेस को वोट देने के लिए, उसी तरह अब आरक्षण को बचाने के लिए छोटी-छोटी मीटिंग करके लोगों के बीच में जाकर पॉकेट्स में उनको समझा कर अब आरक्षण बचाने की इस मुहिम में हिस्सा लेना पड़ेगा भैया, क्योंकि आपकी लापरवाही का फायदा उठाते हुए उन लोगों ने आपके भाई बंधुओं को ये समझा दिया कि वही उनके सबसे बड़े हित चिंतक है और उनको ये समझा दिया कि आप उनके आरक्षण को, उनका हिस्सा जो है वो खा रहे हैं और इसी वजह से वो उनके हित चिंतक हैं और इसका वो आरक्षण का वो बंटवारा कर रहे हैं। ये वैसा ही समझा दिया जिस तरह से पिछले चुनाव में आपको उन्होंने समझा दिया था कि वो जो आपकी अपनी पार्टी है वो आपकी हित चिंतक नहीं है और हम हैं जो हित चिंतक हैं, जो कि संविधान बचाएंगे। संविधान बचाने के नाम पे आपको उन्होंने बरगला लिया था और ये आपको अपनी ही पार्टी से अलग कर दिया था। ठीक उसी तरह से अब एक बार फिर उन्होंने आपके S C S T O B C जो साथी हैं उनको इस कानून, इस आदेश के जरिए जो है उन्होंने आपसे अब अलग कर दिया है।
आपको पता होगा ना, जैसे पंडित होते हैं या फिर जो तांत्रिक होते हैं, पुजारी होते हैं, पंडे होते हैं, ये किस तरह से आपके घर में आते हैं और बताते हैं कि आपको आपके ही परिवार के किसी सदस्य से खतरा है और वो आपके परिवार के उस सदस्य से आपको तोड़ लेते हैं और उसको भी उसी तरह से समझाते हैं। इस तरह से एक परिवार को तोड़ के वो वहाँ की पूरी मलाई खाते रहते हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है, यानी कि फूट डालो और राज करो, ये व्यवस्था, फूट डालो और राज करो, इस, इस का सबसे पहला जो प्रयोग जिसने किया था वो था जिसने जाति बनाई। नाम अंग्रेजों का लिया जाता है, लेकिन फूट डालो और राज करो उसकी नीति है जिसने ये जातियां बनाई। लेकिन अब वाकई जो है, अब आपका संविधान जो है, संवैधानिक अधिकार जो है वो खतरे में है। और अब आप चाहे किसी भी पार्टी के समर्थक हो, किसी भी विचारधारा के समर्थक हो, अब आपको अपने बच्चों के भविष्य के लिए आगे तो आना ही पड़ेगा और अपने अपने उन सांसदों को, विधायकों को इसके लिए मजबूर तो करना ही पड़ेगा। अच्छा, पैसों के लालच में हमारे भी बहुत सारे youtuber जो साथी हैं वो भी उधर चले गए थे। उन्होंने वहाँ से खूब पैसा कमाया और सुपारी भी ले ली कि किस तरह से बसपा को, मायावती को बदनाम किया जाए और संविधान बचाओ के नाम पर जो है वो कांग्रेस को वोट दिलाया जाए। वहाँ से उन्होंने इसका सौदा तो कर लिया। अब कुछ लोगों ने लंबा सौदा कर लिया, लेकिन कुछ youtuber साथी जो है वो अब इस नए कोर्ट के आदेश के बाद थोड़ा जाग गए हैं और उनको भी लगने लगा है कि वो कहीं गलत थे और अब वो वापस घर वापसी वो करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन कुछ लोग हैं जिनका लंबा सौदा हुआ है, लंबे समय तक के लिए सौदा हुआ है, उनकी तो मजबूरी है कि वो उनके जो है तमाम कार्यक्रम दिखाएं, उन्हीं की जो राहुल को जो है वो दलितों का नेता जो है वो साबित करने की वो कोशिश तो करते ही रहेंगे, लेकिन ये उनको अपना काम करने दीजिए। मगर अब हमारी जो ड्यूटी है, अब हमारी ड्यूटी है कि हम अपनी जिम्मेदारी को संभाल लें, क्योंकि ये अंतिम अवसर है। क्योंकि मैं एक बार फिर वही कहता हूँ कि ब्राह्मण जो है वो आपकी टेस्ट ले रहा है, आपकी परीक्षा ले रहा है कि आप वाकई SC ST जो जातियां हैं वो मजबूत एकता में हैं या नहीं है, क्या इनको तोड़ा जा सकता है या नहीं तोड़ा जा सकता, ये टेस्ट वो कर रहा है। इसमें पास होना, फेल होना, ये अब आप पर निर्भर है।
सारे जो ब्राह्मण हैं, चाहे वो पक्ष में हो, विपक्ष में हो, न्यायपालिका में हो, कार्यपालिका में हो, पुलिस में हो, सारे लोग अभी इकट्ठे हैं इस मामले में। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि सोशल मीडिया पर कोई भी पोस्ट करते समय किसी भी प्रकार की कोई जो है अनैतिक जो है बात न लिखें, गाली न दें, किसी को मारने की, पीटने की धमकी बिल्कुल न दे, क्योंकि वो तैयार बैठे हैं आपके खिलाफ बहुत सारे मामले दर्ज करने के लिए। अच्छा, सारे मीडिया को भी जो है, तमाम मीडिया को भी जो है यह आदेश जा चुका है कि आरक्षण की समाप्ति या आरक्षण के जो का जो ये बंटवारा हुआ है, इसके खिलाफ उठने वाली तमाम आवाज़ों को बिल्कुल खबर न बनने दें। इसके खिलाफ जो आंदोलन होने वाला है या किसी प्रकार की कोई सुगबुगाहट है, कहीं मीटिंग्स हैं, इसकी खबरें बिल्कुल न चलाई जाए, बल्कि आरक्षण के पक्ष में, जो आरक्षण की बंटवारे के पक्ष में या कोर्ट के आदेश के पक्ष में जो है वो माहौल बनाया जाए। ये अब आदेश जारी हो चुके हैं। सोशल मीडिया पर भी बहुत सारी प्रतिबंध लगा दिया गया है। अब आपको ख्याल रखना है। और बहन कुमारी मायावती ने भी कहा है कि ये एक तरह की इमरजेंसी है और बाबा साहब की उस कुर्बानी, उस मेहनत को बर्बाद होने से बचा लें, हम अपने बच्चों के भविष्य को बचा लें, संविधान को बचा लें। कुछ जो लोग हैं अभी भी इसमें, इस आंदोलन में सिर्फ इस वजह से नहीं आ रहे हैं क्योंकि मायावती ने जो है इसमें आग्रह कर दिया कि आप लोग जो है इस के खिलाफ आवाज़ उठाएं, इस वजह से कि कहीं मायावती इसमें हीरो ना बन जाए, उनको डर है। भाई, आपके बच्चों के भविष्य और संविधान को, अपने हक अधिकार को बचाने से ज़्यादा आपको इस बात का डर है कि कहीं कोई हीरो ना बन जाए। किस तरह की सोच है आपकी? थोड़ा सा इस बात को समझें कि हम आखिर अगर सारे अधिकारों का उपयोग करके आज अपनी पूरी ज़िंदगी बिता रहे हैं तो कम से कम वो आगे के लोग, हमारे बच्चे, भविष्य के जो बच्चे हैं, वो भी कुछ इसका उपयोग कर पाएँ। भाई, आपको विचार करना होगा। अगर आपको लगता है कि हमें इस परीक्षा में पास होना है, हमें अपने अधिकारों को एक तरह से बचा लेना है, तो आगे तो आना पड़ेगा। और 21 तारीख, 21 अगस्त के बंद का जो आह्वान है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रचारित करें। साथ ही अपने सांसदों, विधायकों के घरों का पता करके रखें, क्योंकि ज़रूरत पड़ेगी। आप अपना मोर्चा वहां लेकर जाएंगे और उनसे बोलेंगे, उनको मजबूर करेंगे कि संसद में जाकर वो इस बात की आवाज़ बने, इस बात को उठाएं और इस आरक्षण को, SC ST के जो आरक्षण है, इसको नौवीं सूची में डालने की कोशिश करें, उसके लिए बिल लाएं, उसके लिए प्रस्ताव लाएं, प्रस्ताव पास करें। ये आपको मजबूर करना होगा। एक बार फिर से 2 अप्रैल दोहराना है।